मौसम को देखते हुए हाई अलर्ट है यूपी उत्राखंड और दली समेट के राज़े में भारी बारिश को लेकर आशंग का व्यक्त ही गई है इन सबके बीच देश के कई हिस्सों से बारिश और बार की दरा देने वाले तस्वीरे सामने आ रही है लहरों की ताकत ने मशीन की ताकत को जाम कर दिया है कुदरत जब तबाही मचाने को अमादा हो तो कुछ नहीं देखती अपने रस्ते में आने वाली हर चीज को तभा कर देती है इस वक्त कमोबेश देश के अलग-अलग लाकों से ऐसी सन कर देने वाली तस्वीरें आ रही है ये द्वारका का हरी पर पानेली मार्क है बाल का पानी प्रचंड वेग के साथ बह रहा है एक कार सवार ने सलाव को पार करने की कोशिश की लेकिन जिसका अंदाजा था वही हुआ लहरों की ताकत ने मशीन की ताकत को जाम कर दिया जिसका नतीजा ये हुआ कि इस गाड़ी में सवार लोगों की जान पर बन गई इसके बाद इस्थानिये लोगों ने इस गाड़ी को एक ट्रेक्टर से बांद दिया और कड़ी मशक्कत के बाद गाड़ी को खीच लिया गिया ये वीडियो शिंगोडा नदीका है जहां सेलाब ने सारी सीमाओं को तोड़ दिया है जमजिर धोद नाम के वाटरफॉल पर उमड़ा ये सलाब निचले लाकों में तबाही के संकेत दे रहा है गिर सोमनात में मुशलाधार बारिश ने हालात भयावे कर दिये है गिर के जंगलों से होकर गुजरती नदी धैशत पैदा कर रही है बानेच धाम के पास सलाब की रफ्तार ऐसी है कि मानों ये लहने सब कुछ बहा ले जाने को तयार है केदारेशवर्ट चैक डैम की तस्मीरे भी देख लीजिए डैम ओवर्फ्लो हो चुका है जुडवली और इटवाया गाउं को जोड़ने वाली सड़क मच्छाउंदरी नदी में समा गई है जिस वज़ा से सड़क पर आवाजाही ठप हो चुकी है तस्वीरे देख कर समझा जा सकता है कि पूरे गिर सोमनात में सैलाप किस कदर तबाही मचा रहा है प्राची तीर्थ पर मौझूद माधवराय मंदिर बाड में समा गया है उपर इलाकों में हो रही बारिश की वज़ा से सरस्वती नदी में जबरतस तुफान है बाड का पानी अपनी सीमा से कई मीटर के उचाई पर बह रहा है जिस वज़ा से यहां लोग डरे सहमे है दावा किया जा रहा है कि एक दिन में हुई छेंच बारिश ने सब कुछ डुबो कर रख दिया है शॉपिंग कॉंप्लेक्स से लेकर घरों तक पानी ही पानी नज़र आ रहा है पंपिंग सेट से पानी को निकालने की कोशिश भी हो रही है लेकिन भारिश इतनी ज्यादा हो रही है कि सारी विवस्थाएं सडक पर उम्डे सेलाब के साथ बह गई है अमरेली में भी भारी बारिश की वज़ा से हालात बेकाबू हो चुके हैं जिले की नदियां अपनी हदों को पार कर चुकी है पातला गाउं से आई ये तस्वीर देखिए जहां सेलाब की टककर ने सडक के दोनों किनारों को लील लिया है और आब अमरेली के तितानिया गाउं की रोंगटे खड़े कर देनी वाली दस्मीरे भी देख लीजिए यहां का खोडियार मंदिर बार्ड में डूप चुका है सेलाब की लहरे यहां लगातार विक्राल रूप लेती जा रही है राजकोट में भी पांच से साथे इन छुई बारिश ने हालात भयावे कर दिये हैं बारिश के बाद सड़कों पर सेलाब उमण गया है जिस वज़ा से गामों का संपर्ग सड़कों से कट गया है और लोगों को आवाजाही में खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है यह रोंटे खड़े कर देनी वाले तस्वीरे मद्यपरदेश के मुरैना जिले की है यहां टिक्टॉली दूमदार ज़रने पर तीन दोस्ट पिकनिक मनाने आये थे लेकिन अचानक पानी बढ़ने की वज़ा से तीनों तेज धारा के बीच फस गए आनन फानन में स्थानिय प्रशासन तक सूचना पहुचाई गई जिसके बाद स्थानिय लोगों की मदद से तीनों लोगों को रेस्क्यू किया गया उदर मौसम में भागने अगले कुछ घंटे तो दिल्ली, यूपी, बिहार, जारकंड, मद्यपरदेश, चतीजगर, राजिस्थान, महराश, उत्तराखंड और हिमाचल परदेश में भारी बारिश की आशंकर जताई है यही वज़ा है कि परशासन की होट से तमाम जिलों को लगातार एडवाइजरी जारी की जा रही है और लगातार जो आम लोग हैं उन्हें परशानियों का सामना करना पड़ रहा है कोंडा गाउ में भारी बारिश का कहर जहां बड़े करेरा मार्क पर एक पेड़ गिर गया पेड़ गिरने से रास्ता बंद हो गया सड़क के दोनों ही तरफ गालियों की लंबी लाइन लग गई सड़क से पेड़ खटाने की कोशिश जानी है देख सकते हैं आप किस तरह से ये भारी भरकम पेड़ जो सड़क के बीचों बीच गिरा हुआ है और पेड़ गिरने से रास्ता बंद हो गया तो कोंडा गाउं में भारी बरसाथ से नारंगी नदी का जलस्तर बढ़ गया है इलाके में बाल के हालाद हैं जोंधरा पदर और बमहनी पुल के उपर से पानी बह रहा है जोंधरा पदर पुल से आवाजाही बंद है मौके पर नगर सेना के जवान तैनाथ है गुजरात की वड़ोद्रा में एक विजे स्कूल के दीवार गिर गई जिसमें दीवार गिरी उसे पानी बंद है